कढ़ी हम सबकी फेवरेट होती है, चाहे वो राजस्थानी कढ़ी हो, पंजाबी कढ़ी हो या फिर सिंधी कढ़ी हो। तो चलिए आज मैं आपको सिखाती हूँ हरियाणवी कढ़ी बनाना। कढ़ी बनाने के लिए हमें बहुत कम चीज़ों की ज़रूरत होती है, नॉर्मल तड़के का सामान और बेसिकली हमें बेसन और दही चाहिए। अगर आपके पास फ्रेश दही है तो उसको दो तीन घंटे के लिए निकाल कर फ्रिज में से रख दें या फिर आप प्रेफर करें कि खट्टी दही लें। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी दही लिया है और तीन बड़े चम्मच भरकर बेसन लिया है और इतनी क्वांटिटी छः लोगों के लिए सफिशेंट है। तो आप उस हिसाब से अपनी क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, उस हिसाब से आप एडजस्ट करें। और अब मैंने इन सबको डाला है ब्लेंडर में और ब्लेंड करके एक स्मूथ सा बैटर आपको तैयार करना है। अगर आप ब्लेंडर नहीं यूज़ कर रहे हैं तो आप विस्कर की हेल्प से भी इसको कर सकते हैं। अब हम लेते हैं तड़के का सामान जो कि है कड़ी पत्ता, राई, जीरा और मेथी दाना। और यहाँ पर मैंने ग्रेट करके थोड़ी अदरक ली है और लाल मिर्ची। तो आप सबसे पहले हम तेल गरम करेंगे और सब आ, सरसों के तेल में ये बहुत अच्छी बनती है तो सरसों का तेल गरम करना है, उसमें डालना है थोड़ा सा जीरा। जीरा थोड़ा सा ब्राउन होने के बाद हम डालेंगे मेथी दाना। मेथी दाना का थोड़ा ध्यान रखना है कि वो जले नहीं, नहीं तो कड़वा सा टेस्ट आएगा। उसके बाद हमें इसमें डालनी है राई और राई को थोड़ा केयरफुली डालें क्योंकि वो चटक कर ऊपर आती है। उसके बाद हमें इसमें मिर्ची डालनी है। अगर आप लाल मिर्ची पसंद नहीं करते हैं तो कढ़ी बनने के बाद इसे निकाल सकते हैं, बट एक अच्छा सा फ्लेवर आता है। तो जो हरियाणवी कढ़ी जैसा मैं बता रही हूँ उसमें हम पहले ही तड़का डालते हैं, बाद में ऊपर से नहीं डालते हैं तड़का, एक ही तड़का जाता है। अब मैंने इसमें यहाँ पर अदरक ऐड किया है और उसको भी हम थोड़ा सा भूनेंगे ताकि उसमें से वो कच्चापन निकल जाए। ये सब चीज़ें हम दो से तीन मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर इसको अच्छे से रोस्ट करेंगे। उसके बाद हमें इसमें डालना है हींग। यस, हींग आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हींग के बिना वो एक जो अच्छा सा फ्लेवर है कढ़ी का वो नहीं आएगा। तो दो तीन मिनट हो गए हैं। अब मैंने यहाँ पर डाला है कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता मैंने तोड़ कर नहीं डाला है क्योंकि फिर बच्चे इसे खाना प्रेफर नहीं करते हैं तो इसका एसेंस सारा इसके अंदर चला जाता है और लास्ट में मैं इसके स्टेम को निकाल देती हूँ। अब इस स्टेज पे हमने ऐड किया है आधा चम्मच हल्दी का। हल्दी को आप बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं कलर के हिसाब से, जैसा भी आपको कलर चाहिए। तो ये दो मिनट हो गए हैं इसको, हमारा तड़का एकदम परफेक्टली रेडी हो गया है। अब हम इसमें जो हमने ब्लेंड किया था, जो हमने एक मिक्सचर बनाया था दही का और बेसन का, वो हम इसमें डालेंगे। इस इस टाइम आपको गैस को बिल्कुल धीमा करना है और जितना मैंने ये मिक्सचर लिया था उतना ही पानी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो आधी कढ़ाई है तो ये ऑलमोस्ट फुल कढ़ाई हो गई है और इस स्टेज पे आपको ध्यान रखना है कि आप इसको लगातार हिलाते रहें।
कई बार क्या होता है कि हमारी कढ़ी एकदम फटी फटी हो जाती है तो उसका रीज़न यही है कि इस स्टेज पे आपको उसको अच्छे से मिक्स करते रहना है कंटिन्यूसली अनटिल उसमें एक ऐसा बबल जैसा बॉयल ना आ जाए। मतलब वो प्रॉपरली जब तक बॉयल नहीं हो जाती आपको उसको कंटिन्यूसली उसको स्टर करता रहना पड़ेगा। अब इसमें बॉयल आ चुका है। अब इंपॉर्टेंट चीज़, नमक आपको इसी स्टेज में डालना है। अगर आपने नमक शुरू में ही डाल दिया तड़के के साथ तो भी चांसेस है कि आपकी कढ़ी फट जाएगी और वो एकदम से दही दही जैसा आपको पीसेस दिखेंगे तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है देखने में भी और बिल्कुल टेस्ट भी अच्छा नहीं आता है। अब यहाँ पर मैंने गरम मसाला ऐड कर दिया है। अगर आप धनिया पाउडर या कोई और मसाला आप अपनी मर्ज़ी से ऐड करना चाहते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। अब हमारा एक ही काम है इसको गैस सिम करके और बॉईल करने के लिए छोड़ना, क्योंकि कढ़ी का मतलब ही यही है ना, कड़ना। कड़ना मतलब गैस पे धीरे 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 पकना। तो इस कढ़ी को मैंने कम से कम आधा घंटा ज़रूर पकाया है बिल्कुल धीमी आंच पे। जो सबसे कम चलती है आपकी गैस, उस पर इसको रखना है। यहाँ पर मैंने बनाए हैं कुछ पकौड़े जो कि एयर फ्रायर में बनाए हैं, उसकी वीडियो भी मैंने डाल दी है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाके। अगर आपको भी बिना ऑयल वाले, येस ज़ीरो ऑयल वाले पकौड़े खाने हैं तो आप जाके मेरी रेसिपी देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूँगी और आप गिल्ट फ्री पकौड़ा इंजॉय कर सकते हैं और आप कढ़ी में भी डाल सकते हैं। तो मैंने जैसे बताया था कि कढ़ी हमारी उबल रही है तो कढ़ी यहाँ पर थोड़ी सी रिड्यूस हो गई है उसकी क्वांटिटी, तो आप देख सकते हैं काफ़ी रिड्यूस हो गई है, ऑलमोस्ट वन थर्ड उसका रिड्यूस हो गया है पार्ट। अब हम यहाँ पर खौलती हुई कढ़ी में, एकदम उबलती हुई कढ़ी में हमने डालने हैं पकौड़े और उसको हमें चलाना है कम से कम 10 से 15 मिनट, ताकि जो कढ़ी है वो उसके अंदर तक चली जाए। अगर आपको धनिया पसंद है तो आप हरा धनिया उसमें ऊपर से डालकर गार्निश भी कर सकते हैं। पाँच मिनट बाद इसकी गैस बंद कर दी है यहाँ पर और ये एकदम तैयार है हमारी देसी हरियाणवी कढ़ी। तो एक चम्मच घी इसका स्वाद बढ़ा देगा दस गुना, तो आप एक चम्मच देसी घी डालकर ज़रूर ट्राई किए कीजिए। आप इसको पूरी पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन आज मैंने चावल प्रेफर किए हैं तो हम चावल और कढ़ी आज इंजॉय करने वाले हैं। तो आप भी बनाइए, खाइए ये हरियाणवी कढ़ी और प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe my channel. Bye bye, take care guys.
Thank you for watching.
Please subscribe.